नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। शाहिन बाग और उनका धरना लगातार अभी भी जारी है। सत्तर दिन होने वाले हैं, यानी कि दो महीने से ऊपर होने वाला है, लेकिन उनका धरना, उनकी हिम्मत, उनका हौसला, जज्बा अभी तक टूटा नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में दो बार सुनवाई हो चुकी है इसी सिलसिले में और कहा जा चुका है कि पब्लिक में आप ऐसे धरने पर नहीं बैठ सकते। उसके बाद तीन वकीलों को कहा जाता है आप वहां जाइए, आप उन्हें मनाने की कोशिश कीजिए, आप उन्हें मनाइए और आपका काम है उन्हें वहां से धरने से हटाना, जिसमें साधना रामचंद्र भी मौजूद है, जिसमें संजय हेगड़े भी मौजूद है, जिसमें वजाहत हबीबुल्ला भी मौजूद है। लेकिन वजाहत हबीबुल्ला वहां दिखाई नहीं दिए, लेकिन ये दो वकील जरूर वहां पर मौजूद हुए। दोनों दिन उन्होंने बातचीत की, दोनों दिन ही कोई हल नहीं निकल पाया। इन वकीलों को निराश होकर वहां से जाना पड़ा। साधना जैसी वकील वहां पर गुस्सा भी हो जाती है क्योंकि कोई हल नहीं निकलता है। लेकिन ये कहा जा रहा है कि फिर से ये यहाँ पर आएंगे और फिर से बातचीत करेंगे। जब दो बार बातचीत करने में कोई हल नहीं निकला है और ना कि वहां की दादियों का हौसला टूटा है, ना ही बच्चों का हौसला टूटा है, ना ही महिलाओं का हौसला टूटा है, तो फिर बार-बार कोशिश क्यों की जा रही है? यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का उनका साथ देना चाहिए था, यहाँ पर इन वकीलों को उनका साथ देना चाहिए था, जो कहीं ना कहीं छोटी-छोटी चीजों में झलकता हुआ भी दिखाई दिया है। बीते दिनों की बात करें, जो अभी दूसरी वार्ता हुई थी, उसमें साधना ने ये कहा था कि शाहीन बाग यूं ही बना रहेगा और शाहीन बाग के धरने के बारे में भी सोचा जाएगा। यानी कि एक तरफ तो वो इस धरने के समर्थन में भी दिखाई देते हैं, तो दूसरी तरफ वो इसके विरोध में इसलिए हैं क्योंकि सरकार उनके ऊपर प्रेशर डाल रही है। वहीं आपको ये भी बता दें कि मीडिया के सामने बातचीत करने से भी उन्होंने मना कर दिया था, यानी कि कुछ ऐसी बातें थी जो वो बाहर नहीं जाने देना चाहती थी। अब दो तीसरी बार बातचीत होगी। तीसरी बात में ये कहा जा रहा है कि दो गुट बनाए जाएंगे, जिसमें से दस या पंद्रह लोगों को एक बार शामिल किया जाएगा, उन्हें समझाया जाएगा, उनसे बातचीत की जाएगी। लेकिन क्या ऐसे करने से भी हल निकलेगा? अब ऐसा लगता है कि प्रदर्शनकारियों को उनके हाल पर छोड़ देना चाहिए, यानी कि उनकी या तो बातें माननी चाहिए या इस एक्ट में बदलाव करना चाहिए, वरना बार-बार उन्हें तंग करना और ये कहना कि हम आपके साथ हैं और उसके बाद आप वादा खिलाफी करते हैं, अमित शाह उनसे मुलाकात नहीं करते हैं और यहाँ पर सब अपना राजनीतिक हथकंडा लेकर आते हैं, एक तरह से यहाँ पर चुनावी मैदान में जब शाहीन बाग को मुद्दा बनाया गया था, खूब वोट बटोरे गए, लेकिन उसके बाद भी शाहीन बाग जैसे का तैसा ही रहा। उस पर ना तो कोई फर्क पड़ा था ना फर्क पड़ा है। तो अब इस बातचीत से वो धरने से हटने वाले नहीं हैं और ना ही हटना चाहिए। तो अब ऐसे में इन वकीलों को भी ये मान लेना चाहिए कि धरना किसी गलत नीतियों के तहत नहीं किया जा रहा है। अभी यहाँ पर उनका साथ देना चाहिए और ये साथ देते हुए सुप्रीम कोर्ट कोई कड़ा फैसला उठाती हुई नजर आए तो काफी अच्छा होगा। आपको क्या लगता है कि अगर दो बार बातचीत करने के बाद भी हल नहीं निकला है तो तीसरी बार बातचीत करने में क्या हल निकलेगा? क्या है आपकी राय? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मुझे दीजिए इजाजत और ऐसी बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news।